हेलो दोस्तों आज मैं आपके बीच लेक्ट आ रहा हूं रावा की वर्फी जो इसे सूजी भी कहते हैं महीन रावाख से बनाई है तो चलिए यह बीजी में स्टार्ट करते हैं इसमें क्या-क्या समगरी लगेगा लोग्ष लेता और है तो चलिए आप हम श्टार्ट करते हैं यह हमाऄा रावाख चार सो ग्राम ऑं यह हमारा 600 ग्राम चीनी है एऒभा Sag Issues का इमके यह थोड़ा सा बदयाम कट हुआ है इसमें थोड़ा सा पिस पिष्टा डालेंगे है से और बन letter के सब दिखाने के बाद अबसे सब से पहले एक कढ़ाई कि आयीप दो कि बना सकते हैं जो बदम का तेल वाय। वह माता बोनाए बदाम तल दोना मिला कर मॉला के बनाए интो सबसेपहले कढ़ाई गरम होने देते ह तो चलिए हमारे क्राइग गरम चुगा है तो हम यह 100 g घी स्में ड़ेट करेंगे सबसे पहले अब धी डाल देते हैं कि हम तेल डालेंगे बदाम का देखे इस चम्मा से हम कि एक है कि दो कि और यह तीन कि यह हमारा कि अभी 2800 ग्राम कि तेल हो चुका है कि इससे ज्यादा हम नहीं डालेंगे आप चाहें तो शिंगल चीजे बना सकते हैं यहां वाय différents चीज मिला के बना है अच्छा लगेगा कि अब जिस से जादे लायक करते हैं शिसमें बना सकते हैं तर 그 मारा डोला होगीं आप इसमें सब्रावर डालेंगे इस तरह से तो देखे इसको डालने के बाद अच्छी तरह के से हम भूंजेंगे जैसे इसे हम इसको भूंजाई आ होगा मेरा इसका कलर चेंज होगा अब इसमें जादे और नॉर्माली बनाना है ताल का घी में देखे भूंज के बना सकते हैं लेकिन बर्फी बनाएंगे अमावा वाली फिलिंग आना है इसलिए थोड़ा सा तेली साफ से देना लंसम इसको हम बरॉन होने तक भूंजेंगे ज़्यादे लाल नहीं करेंगे 5 से 7 मिर्टा कि इसको धीमाता में हम चला चला करके इसलिए चला छोड़ नहीं देना अगर छोड़ देंगे तो कहीं ज्यादे लाल हो जाएगा कहीं कमी से लिए छोड़ना नहीं है बेरंगा लगेगा जो हम चलाते रहेंगे इस तरह से हम घुमा घुमा करेंगे थोड़ा सा इस तरह से करेंगे जो हमारा दानादार जो है कि नॉर्मल हो जाएगा इस तरह से साथ मिनिट तक कंट्यूनू इसको चलाते रखना है को जरूरी नहीं साथ यह आठ भी हो सकता है लेकिन नॉर्मली साथ मिनिट तक इसको हम भूंजेंगे तो जल्दी भूंजा जाता है उसी से थोड़ा इसमें लगेगा इसको अच्छी तरह से भूंजेंगे लेखेगा जब से कईया हो जागा तो यह फरफरा हो जागा हम दिखा देंगे कितना दिर तक ऐसे समय आपको बता दी है अगर नहीं नॉर्मली है तो समय इसके अनुसार भी आप काम कर सकते हैं यह हमारा दो से धाय मिनिट भूंजा गिया है तो देखे थोड़ा चेंजिंग आ गिया है कलर में भी लेकिन थोड़ा और भूंजेंगे अब हमारा फाइनल भूंजाय नहीं जैसे भूंजाय यह हलका होगा और कलर भी चेंज होगा ताभी जिससे में डाले उससे में कलर अभी कलर में अंतर ही हो आप पता चलता होगा इससी परकार चलाते ही रहना आपको और आपको यह समझ में नहीं आया होगा कि यह दोनों चीज मिक्स करके बना रहे हैं क्यों तो देखिए गी और रित्तेल डालने कारण यहीं बहुत आदमी घी को लाइक नहीं करता है नौर्मली घी पसंद करता इसलिए उसके लिए है कि आप बीना घी का भी बना सकते है य सबस्क्राइब का दाला इसलिए कि दोनों का से मैसिंग होजाता है यह जालने की ठोड़ा सा गरम होने बाद तैंग का तो दौनों का सम स्वहत ना है घी में हमारे योद अगले को पता भी लिए तो नॉर्मल करने के लिए हमारा कटोड़ी दूध है इसको जरूरी नहीं तो दो मिनट आड़ चलाने के लिए इसको हम यह दूध है इसको बंद कर देंगे इसको मावा वाली फिलिंग लाने के लिए कि बंद करने के बाद ऑद होड़ को अगयर सshit करने के लिए फोड़ा सा फockey हैं इसमें रहे जाए गा का मरा जो ऑफ सिंह इक मावे तो चलिए मेरा ये पहला स्टेप तयार हो गया दूसरा स्टेप इसमें चासनी देना है चासनी बना लेते हैं पहले हम अब चासनी डालने काया काम करें यह पहले में गिलास पानी डाल दिया है पानी जादे नहीं डालना है अगर पानी जादे लेट तो चास्था यह बनाने में समय एक जाँ गया इसलिए पानी घ्लास डाले हैं लगभड़ी planning पानी हो अब इसको गंदगी उठाने के लिए थोड़ा से दूद इस्तुमाल करेंगे देखे इस तरह इतना दूद लिए इसमे नॉर्मल दूद नहीं डालेंगे थोड़ा से पॉनिये करेंगे जाए जाए दाल देंगे थोड़ा साम इसको मिला भी सकते हैं और देख लेंगे मेरा हमारा जो चिनी है गला नहीं धेखे थोड़ा चीनी बिया बचा हुआ है गला नहीं है जिना दो शितिं तार का चास्नी बनाएंगे जो हमारा जली बरफिस्ट सेट होगा इसलिए आप दिखा देंगे कि चीनी चास आप लोग जानते हैं चीनी जो बनता है उसमें भी गंदगी होता है इस तरह से हम गंदगी सब को निकालेंगे फुरा फ्रेश हो जाएगा दम चासनी दिखा देंगे है तो अट चली कैसा कैसा साप चासनी चाहिए हमारा बरफी में कोई क्लार उलर नहीं डाले इंतां फिभर्फि बनाएंगे इसलिए हमारा हमारा की इसाफ होगिया अब इसको हम किस तरह से होगा जो हम बर्फिम डाला छल्दी 3 जएखा तो हमारा इस तरह है इस तरह से थे निस टार प्रहुत Each इसको इसे इसा निले मिलें यह झाल गे इन देखर से करें मोट सी करें में मेर्चे नहीं वा है इस लिए 23 अमयरे छासनी नोफ से अवर तान करेंगे ज़िए अब हम देखि लेए तैंट है फिर से हमा राचकर लिए निः नंग एंब दूपिया एस तरह सेयं हुआ बता है इस तरह नहीं घड़ा ही औरल अगर आपको हसी बताएं ने성을े आदा ने अमरी केरीअ करें इस तरह सेहाँ था जहा सैं ल्यमिट्स कि गैस बुता हैं गैस्फ बुताने के बाद इसको ठोड़ा सा नॉर्मली जो ठंडा होता है जो इसका जो जो गलाहरा आप गरम हो उसको ठोड़ा सा नॉर्मल कर लेंगे इसको चला के इस तरह से दो से 3 वेट लिए अब इसको यह हमारा पहले सब देख सकते हैं दानान नहीं है यह मैं प्लेन है मुला हम हो चुका है डूट डालने से इसलिए माविवाल इसलिंग आएगा इसमें आपको फ्लेवर देना तप इलेशी भी इस्तेमाल कर सकते हैं या रोज एसेंस भी हम वाइट रोजेशन इस्तेमाल करेंगे बहुत चलाएंगे अच्छी तरीकी से गैस बूता हुआ हमारा यह हमारा चलाते चलाते जैसे रावा फूलेगा वाइसे यह हमारा थोड़ा सा टैठ होते जाएगा इसमें जो गर्मी है गर्माहट जो इसका रावा और चास्नी का पूरे अच्छी तरीक से निकाल लेंगे हम डाले एक वाद इस तरह से हम हाथ में लेंगे थोड़ा सा देखेंगे रावा मुलायम हमारा सौप्ट हुआ कि नहीं है अगर थोड़ा सौप्ट हो जाता है तो कोई कि नॉर्मल था मैं इसको अईसी तरह से ऐसे चलाते हैं आपको कि रावा को सब्सक्राइब करना है इसलिए गैस को बार लिए इसका गरम गर्मी पूरा निकल गया थोड़ा गर्मी बांदेगा हमारा रावा सब्सक्राइब जिसको सूजी कहते हैं हमारा रावा ट्रेट नहीं हुआ तो इसलिए फिर तम गैस चालू करके इसको थोड़ा सा दो से तीन मेंटी इस तरह सब होने देंगे हैं होने के बाद इसको हम बुता देंगे हैं कि आप हमारा चलाते चलाते हमारा सेट हो जाएगा दो से तीन मेट तक मिशको दर लें गब अब इसको गैस निकालेंगा अच्छे तरीके से महरा रावा भी सेठ हो जाएगा मुलायम सॉट और इसको जमनें भी आसान होगा इसको चला चला के अच्छी तरीगे से इसका गर्मी निकाल लेना है पूरा जो एदम लहरा हुआ है उसको ठंडा करना है सुसुम टैप का होगा तब इसको हम एक बरतन में जमाएंगे शेट होने तक इंतिजार करेंगे इसको जल्दी करें इसको ओख सकती है तो गर्म सद्का इसको थोड़ा ऐसा करेंगे थोड़ा सा नचीव पकण बाद हम इसको उसर्फ करेंगे लए लेवर के लिए और वाइट र्फिंश से त्युक्त का हो कुण मुणत श으면서 दो से तीन गुण डा या कि दालेंगे इसको इसमें थोड़ा सा घी लगा लेंगे मंशी घी टेल को भी हो किच्छी तरीके से हम जमादा चीनी कांसे चीत शुकाधे Chelsea इसलिए में ये वाल को या घी किसी चीज को भी लगा सकते हैं तो कि competitions अंगब कि यह हमारा अच्छी तरीके से लग गया अब यह हमारा इसमें सेट करने का समय चुका है देखिए यह हमारा साइट के उठाए हैं यह हमारे अदम पूरा सुख गिया है अब फिर भी गरह में रावा थोड़ा हिट जादे होता है इसलिए गरह में रावा चास नहीं इसलिए नहीं आपर जमाने के बरतन में खाली कर लेंगे इस तरह से हम सब इसको खाली कर लेंगे क्या इसको आप इसुसी से दावेंगे में थोड़ा सा फिर चिप के इसलिए हम अग्यान के सारे से इसको ब्लेंगे अगर नहीं होता है, तो थोड़ा सा इसको इस तरह से पठकेंगे, तो हमारा सब अड़ेस्ट हो जाएगा, मोटा पदला कहीं ने रहेगा, हमारा बदाम है, इसको इस तरह से डालेंगे, और थोड़ा सा सुन्दर देखिने के लिए, ग्रीन पिश्ता हमारा जो आता है, कर सकते हैं शेहत के लिए बहुत फायदयमन चीज है डाल करके फिर उसी घांच के साहरे से हम थोड़ा सा इसमें चिपका देंगे इसको ठंडा होने तक का इंतिजार करेंगे फिर इसका हम स्लाइस पिस बनाएंगे एक दोस्त यह हमारा बर्फिक ठंडा हो चुका है अब इसको हम कटिंग करेंगे कटिंग एक चाकू लेंगे इस तरह से हम एक यह हमारा दो इस तरह से हम डिवाइट पिस कर लेंगे आराम से कोई तागत नहीं लगता कटने में इस तरह से कि स्कॉइर कटना है या फिर किसी आकार में कटना है दो साब से अपने देख लिए हम इसकॉइर ही कटेंगे आग यह हमारा कि स्कॉइर हम इसकॉइर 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 हम झाल झाल